बिहार में बहार बा, भ्रष्टाचार अपरंपार बा, घूस हो गया दस्तूर और भ्रष्टाचार हो गया शिष्टाचार। ये कोई नई बात है आलोक जी, कुछ भी कर देगा कैसे कार्रवाई हो जाएगा यार। ठग के नगर में लोभी भूखा नहीं मरता और लोभी के नगर में ठग भूखा नहीं मरता।
नमस्कार, मेरा नाम आलोक है, आप Live Cities देख रहे हैं। JDU और बीजेपी के बीच में घमासान जारी है। विवादों के जड़ हैं Gopal Mandal, गोपालपुर से JDU के विधायक हैं और उन्होंने पिछले दिनों आपको पता है ये कह दिया था बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद को लेकर कि वह सिर्फ भागलपुर जाते हैं वसूली करने के लिए, थैला भर भर कर पैसा लाते हैं। इन तमाम बातों को लेकर अब बीजेपी नाराज़ है। बीजेपी के कई मंत्री कह रहे हैं कि तुरंत कार्रवाई की जाए ऐसे विधायक पर। JDU की ओर से भी कहा जा रहा है कि हम जल्द कार्रवाई करेंगे, लेकिन कब करेंगे, दिन पर दिन बीता जा रहा है। इस वक्त हम पहुंच चुके हैं RJD mlc Sunil Singh के पास। पिछले दिनों आपने बिहार विधान परिषद में कह दिया था, हम सवाल आपसे इसलिए पूछ रहे हैं भ्रष्टाचार को लेकर। एक तो आप रेट कार्ड भी बताते हैं पूरे बिहार में क्या रेट कार्ड है घूस का। आपने बिहार विधान परिषद में भी कह दिया था कि भ्रष्टाचार अब अधिकारियों के, नेताओं के नस नस में भर चुका है महोदय। तो क्या लगता है ये सही बात है, होती जा रही है?
देखिए आलोक जी, पहले तो आपको ये बता दें, पहले भी हम बताते आए हैं कि ठग के नगर में लोभी भूखा नहीं मरता और लोभी के नगर में ठग भूखा नहीं मरता। जो अभी आप चर्चा कर रहे थे जिस रूलिंग पार्टी का, जदयू और भाजपा का, और बिहार में जिस तरह का गठबंधन चल रहा है, वो भाई वो तो परमात्मा है। और हम तो आपको यही कहेंगे कि जो Gopal Mandal जी के बारे में आप बताना चाह रहे हैं, जो गोपालपुर से माननीय विधायक हैं, आपको ही पता है इस प्रदेश के मुखिया के नाक के बाल हैं, और जो उन्होंने कहा है, कोई विपक्षी तो कोई बोला नहीं, विपक्षी पार्टी के तो कोई विधायक बोल नहीं रहे हैं, विधायक कोई विपक्षी पार्टी के जो हमारे प्रवक्ता है वो तो कोई आरोप लगा नहीं रहे हैं, इसलिए कि वो तो आरोप लगा लगाते उनका तो कंठ सूख चुका है। और आप जानते हैं कि जब सदन में माननीय मुख्यमंत्री के सामने में जब मैंने कहा कि महोदय 70 से 80% पदाधिकारियों के नस में भ्रष्टाचार घुस चुका है, सारे चीज़ों का मूल्य तय है। पिछले बयान में भी मैंने आपको बताया था कि जिस तरह से सरकार अपनी झूठी उपलब्धियों को होर्डिंग के मार्फत से प्रत्येक ब्लॉक और प्रत्येक अनुमंडल में बताती है, उसी तरह से एक समकक्ष आपको एक एमआरपी भी लिख देना चाहिए कि फलना चीज़ के लिए इतना घूस, फलना चीज़ के लिए इतना घूस, फलना चीज़ के लिए इतना घूस। गेट पर एक तरफ हो सरकार की झूठी उपलब्धि और दूसरे तरफ आपका हो घूस का एमआरपी। ये मैं पहले भी बताया हूँ।
नहीं ठीक है, अब हम JDU बीजेपी बात है।
एक मिनट सुनिए, और आप स्लोगन भी सुने होंगे कि बिहार में बहार बा, भ्रष्टाचार अपरंपार बा, घूस हो गया दस्तूर और भ्रष्टाचार हो गया शिष्टाचार।
हाँ,
ये कोई नई बात है आलोक जी, आप बताइए।
तो मतलब आप भी JDU के सपोर्ट कर रहे हैं ना?
कोई भी 12 करोड़ 85 लाख जनता है बिहार में, एक जनता कोई हाथ उठा के बता दे कि किसी का बगैर रिश्वत दिए हुए किसी के जमीन का दाखिल खारिज हुआ हो। जो गरीब को आप पीडीएस में अनाज देते हैं, पाँच किलो देना है, वो भी कोई आप राज्य सरकार तो दे नहीं रही है, केंद्र सरकार है। जितने भी केंद्र सरकार की योजनाएं चल रही हैं, भले ही माननीय मुख्यमंत्री जी अपना नाम आगे साट लेवें कि फलना योजना, चिलना योजना, फलनवा योजना, ढिकनवा योजना, लेकिन बात तो दूसरा है। तो जो पाँच किलो अनाज गरीबों को देने की बात हो रही थी और दिया भी जा रहा था, कितना दिया जाता है? चार किलो। किसी भी जनता से आप पूरे बिहार में पूछ लीजिए, चार किलो से एक छटाक भी उसको ज़्यादा नहीं दिया जाता है। तो क्या इसमें हम गलती पीडीएस दुकानदारों का मान लें? नहीं। आप जांच कराइए कि जो बोरा एसएफसी से आता है, स्टेट फूड करप्शन से, जिसको कॉरपोरेशन लोग बिहार में बोलता है, आप पता लगाइए कि उसके बैग में कितना किलो गेहूं होता है, कितना किलो चावल होता है, रैंडम उसकी जांच की जाए, आपको खुद पता लग जाएगा। तो कोई भी पीडीएस दुकानदार अपना घर बेच कर देगा। और जो गोपाल मंडल जी आरोप लगा रहे हैं कि फलना डिप्टी सीएम गए थे, हम नाम नहीं लेना चाहते हैं, और तीस लाख रुपया अपना बैग में भर करके लाए, वे एक जिला की बात बताते हैं इसलिए कि वहीं के वो विधायक हैं। हम तो अड़तीस जिला की बात करते हैं। कोई ऐसा क्षेत्र है जहां से लोगों को कलेक्शन नहीं जाता है? पदाधिकारियों का भी आप कैसे बोल सकते हैं कि उसकी हंड्रेड परसेंट गलती है? आपको दिख गया कि भाई फलना डिप्टी सीएम वहां से चालीस लाख और तीस लाख रुपया वसूल करके बैग में लाए, उन्हीं के रूलिंग पार्टी के लोग, जो दोनों सुपरसोनिक गठबंधन का जो सरकार चल रहा है, उसने आरोप लगाया यह बात का। तो कभी अरे अरे हंड्रेड परसेंट सही है ये तो कम, वो जो देखे और जो जाने उतना ही ना वो बताए।
मतलब आप मानते हैं ना कि सही है? आपने मान, आप मानते हैं कि ये सही है? JDU के विधायक जो कर रहे हैं सही है?
वो एक जिला की बात की है, हम अड़तीस जिला की बात करते हैं। जो जिस तरह से सब चीज का रेट खुला हुआ है इस बिहार में, कोई पदाधिकारी को हिम्मत है कि जब आप ऊपर तक पैसा नहीं दीजिएगा और नीचे आप जनता का खून चूस लीजिएगा?
नहीं, ठीक है।
किसी को यह बात पता है किसान कितने तरह से यहाँ पर बेहाल हैं, बदहाल हैं? किन्हीं को चिंता है? अब आप क्या चाहते हैं? आप तो कहे थे कि दो हज़ार बाईस में किसानों का आय दुगना करेंगे। आज किसान मारा मारा फिर रहा है यूरिया, यूरिया के लिए, उसको एक सौ डेढ़ सौ रुपया ब्लैक दे के लेना पड़ रहा है। जिस दिन बिस्कोमान में खाद आ जाता है कम से कम पाँच हजार से दस हजार किसानों का लाइन लगता है। तो क्या चाहते हैं कि उसके शरीर पर जो लंगोट है उसको भी हम खींच के बाहर कर दें? वो तो बिना गंजी का किसान हो गया आपके चक्कर में। आप कहते हैं कि दो हज़ार बाईस में किसानों का आय दुगना करेंगे, साढ़े नौ सौ रुपये में अपना मक्का बेचा, पंद्रह सौ रुपये में अपना धान बेचा, सोलह सौ रुपये में अपना गेहूं बेचा। आप कहते हैं कि मैंने एमआरपी फिक्स कर दिया। कितने लोगों से आप लिए? पूरे बिहार में मात्र संतानवे हजार किसान से आपने गेहूं की खरीद की है, तीन लाख संतानवे हजार से आपने धान की खरीद की है। क्या मात्र इतना ही किसान है इस बिहार में? क्या बात करते हैं?
आप भ्रष्टाचार की बात करते हैं।
कुल मिलाकर देखिए, भ्रष्टाचार की जब बात हुई, हम ये कह रहे हैं, अपने कहने का अपने बयानों के माध्यम से भी एक सिद्ध कर दिया या साबित कर दिया कि JDU के विधायक जो कर रहे हैं वो सही है। अब बीजेपी कह रही है कि कार्रवाई करें, तो क्या JDU अब कार्रवाई नहीं करेगी?
देखिए, दोनों में गुरिल्ला लड़ाई चल रहा है। देखिए, हम बता रहे हैं, वियतनाम जो अमेरिका पर विजय हासिल किया था, इनका तो इकतालीस विधायक है, उसका चौहत्तर विधायक है।
गुरिल्ला लड़ाई मतलब?
राष्ट्रीय पार्टी है बीजेपी। अब इकतालीस विधायक वाला जो पार्टी है, वो चाहता है कि हम बड़ा पार्टी पर कैसे विजय प्राप्त करें। जैसे वियतनाम अमेरिका पर विजय प्राप्त किया था गुरिल्ला लड़ाई से, तो ये दोनों के आपस में गुरिल्ला लड़ाई भी चल रहा है और कहीं-कहीं नूरा कुश्ती भी चल रहा है। किसी किसी मुद्दे पर नूरा कुश्ती है और किसी किसी मुद्दे पर गुरिल्ला लड़ाई है।
मतलब आरजे RJD कह रही है कि JDU विधायक ने जो कहा वो सही है।
अरे पहले समझिए आलोक जी, आप जो बात को डाइवर्ट करते हैं ना, डाइवर्ट मत कीजिए।
JDU
आप घूस पर चर्चा किए हैं, तो घूस पर जब चर्चा किए हैं तो सरकार को सांप सूंघ गया सहर्ष भगत पर कार्रवाई करने के लिए। कौन है सहर्ष भगत, क्यों नहीं आप पूछते हैं? सीधा जिला परिषद के अध्यक्ष अंजू जी सीधा आरोप लगाते हैं कि सवा सात करोड़ का इन्होंने गबन किया है। सरकार को सांप सूंघ गया, कौन है वो, बताना चाहिए जनता को। सहर्ष भगत कौन है, कहां पर आपने उसके बाद उनकी पोस्टिंग कर दी, क्या आप कार्रवाई किए?
आप इस बात
या तो झूठ बोल रही हैं अंजू जी, या झूठ बोल रहे होंगे सहर्ष भगत। वो कहेंगे कि नहीं आप गलत आरोप लगा रहे हैं, तो कोई कार्रवाई होना चाहिए ना।
तो इसका तो जांच होगा, इस, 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 नहीं इसका तो जांच होगा ना।
कहाँ जांच हो रहा है, किस फोरम पर जांच हो रहा है? किसी को ताकत है इस बिहार में कि जांच कर दे किसी भी आदमी को? हम सरकार को खुली चुनौती देते हैं कि आप कार्रवाई कर कर दिखा दीजिए, आप जांच करके उनके ऊपर दिखा दीजिए। एक हमारे केंद्रीय मंत्री हैं, उनके लोग परिवार हैं, उनको हिम्मत है किस पर कार्रवाई करें? किसी पर झूठा भी अगर आरोप लग जाता है, ये तो सच का आरोप है, किसी पर अगर झूठा भी कोई आरोप लगा देगा कि हमसे ये पचास हजार का रिश्वत लिया है, तो उस पर कार्रवाई सुनिश्चित की जाती है। इसमें क्या हो गया, कानून दो तरह का काम कर रहा है। और छोड़िए, ये बताने की जरूरत है बिहार के जनता को, एक एक डीटीओ के यहाँ रेड होता है, पचास लाख साठ लाख रुपया उसके यहाँ मिलता है। कोई ऐसा पदाधिकारी है? मैं आपको बताता हूं, 534 ब्लॉक में जितने भी बीडीओ और सीओ हैं, जितने भी 101 अनुमंडल में एसडीओ हैं, किसी के घर पर आप रेड कीजिए, 10% की बात छोड़ दीजिए, सबके यहां कमोबेश उतना ही रुपया मिलेगा। अब तो अलर्ट हो गया, अब तो देख रहा है कि भाई रेड हो रहा है सब जगह, तो, तो अपना रुपया इधर उधर घसका दिया होगा। आप भी जानते हैं कि जितना पटना में अपार्टमेंट खरीदे जाते हैं, सारे लोग अपने साला के नाम पर, साली के नाम पर, साढ़ू के नाम पर लोग खरीदते हैं। कोई अपने नाम पर पदाधिकारी थोड़ी खरीदता है। जांच होना चाहिए फ्लैट का कि यह फ्लैट का जो ऑनर है वो पैसा कहां से लाया, वो लिंक कहां तक चला जाएगा।
सरकार के, वर्तमान सरकार के पदाधिकारियों तक वो लिंक जाएगा।
आप सरकार की मदद कर रहे हैं, बता रहे हैं।
अरे सरकार का हम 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 तो हरदम बताते हैं, सदन में भी बताते हैं कि अगर आप में मंशा है कि आपको भ्रष्टाचार मिटाना है, जो झूठों का आप तीन गो स्लोगन देते हैं कि हम थ्री सी पर समझौता नहीं करते हैं, करप्शन पर नहीं करते, आप क्राइम पर नहीं करते, कम्युनिज्म में तीनों आपका औंधे मुँह छितरा गया है। कहाँ चला गया आपका क्राइम, कहाँ चला गया करप्शन, और आप बात करते हैं।
ठीक है, अंतिम सवाल आपसे है, क्या लगता है JDU बीजेपी के बीच में तकरार छिड़ी हुई है, आपने कहीं ना कहीं बयानों के माध्यम से JDU विधायक का साथ दे दिया, बीजेपी के मंत्री अब कह रहे हैं कि कार्रवाई होनी चाहिए, JDU कार्रवाई करेगी नहीं करेगी?
देखिए, जदयू विधायक और बीजेपी विधायक का हम साथ नहीं देते हैं। मैं उनके साफगोई का साथ दे रहा हूं कि कम से कम जो हमारे प्रदेश के मुखिया के जो नाक के बाल हैं, जिनका करतूत था कभी जमीन कब्जा, कभी फलना कब्जा, कभी मंदिर तोड़ो, उसके बाद भी कभी भी उसके ऊपर एक्सप्लेनेशन तक नहीं हुआ, तो आप इसी से आकलन कीजिए कि कितने नाक के बाल हैं हमारे प्रदेश के मुखिया के।
हाँ, तो आरोपों का साथ दिया ना आपने, कार्रवाई नहीं होगी,
ठीक है, सवाल ही नहीं पैदा होता। आप क्या बात करते हैं, कुछ भी कर देगा, कैसे कार्रवाई हो जाएगा यार?
कार्रवाई नहीं होगी, नहीं होगी।
वो और बेचारा बता रहा है कि फलना दुकानदार से बैग खरीदाया है, फलना दुकानदार का रसीद खरीदाया है, फलना जगह पर इनका रुपया भरा गया है, और उसी पर कार्रवाई हो जाएगा। घूस लेने पर कार्रवाई नहीं होगा। अब बेचारा जो बता रहा है उस पर कार्रवाई हो जाएगा। भाई गोपाल मंडल जी ने बहुत हिम्मत का काम किया है। हम तो सभी उनके रूलिंग पार्टी के विधायकों को बताते हैं कि जो भी मंत्री जहां से बैग भरकर ले जाता है, इसी तरह से आप मुखर होकर बताइए, क्योंकि सारे लोग, सारे जनता, सभी लोग जानते हैं कि बगैर रिश्वत दिए हुए आपका डेथ सर्टिफिकेट भी नहीं मिलता।
देखिए, कुल मिलाकर सबसे बड़ी बात कह दी है कि बिना रिश्वत दिए बिहार में डेथ सर्टिफिकेट भी नहीं मिलता है। जहाँ तक बात पीडीएस की हो या फिर आ, किसानों की हो, Sunil Singh ने बड़ी बातें कही है कि रिश्वतखोरी और भ्रष्टाचार बिहार के अधिकारियों में, पदाधिकारियों के नस नस में बढ़ गया है। और JDU के विधायक Gopal Mandal ने जो कहा उसका साथ देते हुए दिखे और कहा है कि और भी जो विधायक हैं और मंत्रियों का पोल खोले। कहीं ना कहीं RJD जो है वो JDU बीजेपी की इस लड़ाई में मज़ा ले रही है या फिर वो चाह रही है कि ऐसा ही हो। देखते हैं आगे सियासत और सत्ता किस मोड़ तक इस लड़ाई को ले जाती है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ Facebook पेज भी लाइक करें। इसके अलावा Twitter हैंडल पर Live Cities को फॉलो करें। धन्यवाद।